तो HimGuard electronics में आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। कुछ साथी हमारे काफ़ी दिन से हमें रिक्वेस्ट कर रहे थे कि सर हम रिपेयर का लाइसेंस बनाना चाहते हैं, तो कृपया हमें गाइड करें कि कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स हमें चाहिए होंगे और हम कैसे अप्लाई करेंगे। दोस्तों आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कि जो 11 डॉक्यूमेंट आपको चाहिए, आप एक पेन कॉपी साथ में ले लें, वो आपको लिखवा देता हूँ और उसकी डिटेल भी बताऊँगा, और तब आप रिपेयर का लाइसेंस के लिए अप्लाई कर सकते हैं। ये ग्यारह डॉक्यूमेंट अपनी फाइल में रेडी रखें। तो दोस्तों पहला जो डॉक्यूमेंट है वो आपका है क्वालिफिकेशन का। क्या आपने आईटीआई की है, डिप्लोमा किया है, डिग्री की है या कोई और क्वालिफिकेशन है, तो पहला डॉक्यूमेंट आप क्वालिफिकेशन मानिए। सेकंड डॉक्यूमेंट है दोस्तों आपका एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट। क्या आपने किसी फर्म में, किसी फैक्ट्री में कांटे की रिपेयर का काम सीखा है, किया है, ट्रेनिंग ली है, ये सारी चीज़ों एक तरफ डॉक्यूमेंट एक फाइल में अलग से बना ले तो ये आपका सेकंड डॉक्यूमेंट कंसिडर होगा।
दूसरे दोस्तों तीसरे नंबर पे है आपका आईडी प्रूफ, आधार कार्ड। तो एक फ़ोटो और आधार कार्ड भी आप साथ में रखें, एक ही जगह आप दो फ़ोटो रखें, दो फ़ोटो पासपोर्ट साइज़ और आधार कार्ड।
और इससे नेक्स्ट जीएसटी नंबर अगर आपके पास है तो वो भी आप डॉक्यूमेंट रेडी रखें।
पाँचवें नंबर है पर है ट्रेड लाइसेंस। अगर आप शहर में रहते तो ये ट्रेड लाइसेंस आपको म्यूनसिपल कमेटी की तरफ से दिया जाता है, और अगर आप किसी गांव में रहते तो ये जो पंचायत होती है उनकी तरफ से इशू किया जाता है। छवें नंबर पे है
जो आपकी शॉप है वो आपकी अपनी है, अगर अपनी तो उसके डॉक्यूमेंट है कि जो आपकी ये शॉप है उसका साइज़ और साथ में उसकी मलकियत, क्या वो आपकी है, आपने रेंट पे ली हुई है या फिर आपने किसी से एग्रीमेंट किया हुआ है, जैसे आपके फादर की है, मदर की है, तो आपको वो डॉक्यूमेंट लगाना पड़ेगा। उससे नेक्स्ट है दोस्तों आपको लोन आर्टिकल। लोन आर्टिकल का मतलब है कि अगर आप।
अगर आप रिपेयर का लाइसेंस लेते हो तो आपके पास कितने कांटे वेरीफाइड किए हुए दुकान पे हैं, जैसे कि इसके लिए कम से कम एक साठ किलो का, एक दस किलो का और एक तीन सौ ग्राम का होना ज़रूरी है। तो उसका वेरिफिकेशन सर्टिफिकेट और उसका बिल ये ना उसके साथ लगाना है फाइल के। तो नंबर आठ पे है मैप ऑफ शॉप, आपकी शॉप कहाँ लोकेटेड है उसका रोड मैप आपने बनाकर सिंपल कागज़ पे लगाना है। इसके अलावा इलेक्ट्रिसिटी बिल और टेलीफोन बिल ये भी एक लेटेस्ट जो है फाइल में लगाना है। इसके अलावा आपके पास कितने स्किल्ड पर्सन है जो काम करते हैं आपके लिए आपकी शॉप पे या करेंगे, उसमें स्किल्ड कितने हैं, अनस्किल्ड कितने हैं, सेमी स्किल्ड कितने हैं, तो ये आपने मेंशन करना है और उनके डॉक्यूमेंट लगाने हैं, उनका आधार कार्ड साथ में अटैच करना है।